वो हमसे एक तरह का कि धंधा करवाता था।
धंधा करवाता था आपसे? धंधा मतलब जो आप बोल रही हैं समझ में आ रहा है आपको क्या बोल रही हैं आप? धंधा किसको कहते हैं?
मेरे साथ वो मतलब अलग-अलग लड़का को ला के मतलब कि पैसे लेकर के मेरे साथ मतलब गलत करवाना। उस दिन के बाद हद से ज़्यादा हो गया। कहीं मतलब कभी ये नहीं होता था कि 4-5 पर डे 11, 12 या 13 के आदमी के साथ मेरा मतलब कि ये होता था।
ग्यारह बारह।
समझिए एक तरह से मेरे साथ सोशल हो रहा था ये और शारीरिक शोषण होना समझते हैं कि मतलब लड़की को कितना कष्ट झेलना पड़ता है। उस टाइम हम जो दर्द में हम रहते थे ना शायद
बेगम से ये देवी कैसे हुई? जी हाँ, आप इस वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिएगा। हम लोग इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या ऐसा हुआ जो खुशबू बेगम से खुशबू देवी बन गई।
तो वहीं पे हमको ऐसा मतलब महसूस हुआ कि मेरे मेरा आँख के स नज़र में मतलब सामने में मतलब धुंधला-सा नज़र आ रहा है, हमको कुछ नज़र नहीं आ रहा है।
हम्म।
थोड़ा देर बाद मतलब कि शायद हम बेहोश हो गए, ऐसे मतलब कुछ जब हम होश में आए, 1 घंटा बाद जब होश में आए, तो हम अपना आप को कमरा में बेड पे ओपनली पाए।
अच्छा, वो पिन नहीं पाए मतलब निर्वस्त्र।
तो वो मतलब कि 3000, 3500, 2000, 2500 ऐसे बात करता था और मतलब कि लड़का बोलता था उधर से कि 1500 1500 तो वो लड़का मतलब कि इधर से मतलब विजय मंडल बोलते थे कि नहीं इतना नहीं हो पाएगा।
अच्छा।
फिर उधर से कॉल आता था तब रेडी होता था और आने के बाद मतलब कि जब मेरे साथ मतलब 2-3 बार ऐसा हुआ बेहोशी की हालत में उसके बाद फिर ऑटोमेटिक हम उसका बात मानने लगे क्योंकि मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं था।
जो आपके साथ एक साल जो शोषण हो चुका है, देह व्यापार वो करवा चुका है, पैसे ले लेके जो करवा चुका है, वो तो दोबारा मिल नहीं सकता है आपको वो इज्जत। लेकिन अभी आप किस तरह का न्याय चाहती हैं, क्या हो जाए उस लड़के को तो आपके मन को आपको न्याय मिले। दोस्तों नमस्कार, अभी हमारे बगल में एक लड़की दिख रही होगी आपको जिसका नाम है खुशबू देवी। पहला नाम खुशबू बेगम, अब ये हो गई है खुशबू देवी। जी हाँ, इस खुशबू देवी के और खुशबू बेगम में कैसे कन्वर्ट हुआ, खुशबू बेगम पहले फिर खुशबू देवी, आइए इन्हीं से जानते हैं कि आखिर बेगम से ये देवी कैसे हुई। जी हाँ, आप इस वीडियो में पूरा अंत तक बने रहिएगा। हम लोग इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्या ऐसा हुआ जो खुशबू बेगम से खुशबू देवी बन गई। खुशबू देवी या खुशबू बेगम, क्या कहें अभी आपको?
अभी आप हमको खुशबू देवी ही बोलिए।
खुशबू देवी बोले। कैसे खुशबू बेगम खुशबू देवी बन गई, थोड़ा सा विस्तार से अगर बताना चाहें, आराम से बोलिए, कोई दिक्कत नहीं है।
हम Love Marriage किए हैं।
अच्छा, Love Marriage किए थे आप, किससे?
अ, विजय कुमार मंडल से।
विजय कुमार, यानी कि ये खुशबू बेगम जो है वो विजय कुमार से Love Marriage की। तो विजय कुमार तो हिंदू है, तो हिंदू धर्म में जाके आप Love Marriage, उसके बाद फिर?
जी हाँ। उसके बाद मतलब शादी-ब्याह हुआ है मतलब लव पहले प्यार-मोहब्बत यही सब चलने लगे 2-3 महीना।
हम्म।
3 महीना के बाद मतलब हम लोग शादी कर लिए।
हम्म।
शादी होने के बाद फिर मतलब वो हमको छोड़ के चले गए।
कहाँ चले गए?
अ, वो अपना घर चले गए और उसके बाद जब हमको पता चला कि ऐसा-ऐसा बात है मतलब फ़ोन वोन सब उसका स्विच ऑफ आ रहा था।
अच्छा। हम्म।
तो हम मतलब उस उसका मतलब कि जान-पहचान यार दोस्त जैसे फ्रेंड्स होते हैं, उन लोग से नंबर लेकर के हम मतलब कि कॉन्टैक्ट करने का कोशिश किए।
हम्म हम्म। हम्म।
तो तब भी कॉन्टैक्ट उससे नहीं हुआ, उसका फ्रेंड से तब स सच्चाई जम एक तो सच्चाई सामने आया।
क्या सच्चाई था?
अ, वो हमको बोले थे कि मेरा मम्मी-पापा नहीं है, सिर्फ़ एक भाई है जो कि दिल्ली में रहता है, यहाँ पे नहीं रहता है।
हम्म। हम्म।
तो हम हमको उसका सच्चाई ये पता चला कि उसका माँ-बाप सब ज़िंदा है, उसका घर
अच्छा, माँ बाप जिंदा है, आपसे झूठ बोल के वो शादी उदी किया था।
जी, और
शादी आप लोग अपनी मर्जी से ही कर लिए थे या फिर कोई माता पिता या कोई रिलेटिव, कोई सगे संबंधी कोई नहीं बुलाए?
नहीं, बस हम ही दोनों मतलब अपना इस
क्यों ऐसा मतलब करने की क्या नौबत आई कि मतलब घर वाले नहीं मानते क्या?
अ, घर वाला उसका घर वाला नहीं मानता तब उस तरीका वो शादी किया। अगर वो बोलता है तो हम मतलब कि अपना इसे शादी करते हैं, अपना जैसे मतलब सपना होता है हर एक लड़की का शादी करने का, वैसे करते।
हम्म हम्म हम्म।
वो नहीं चाहता था कि मतलब दुनिया हम लोग का शादी के बारे में जाने।
अच्छा, मतलब आपको प्राइवेटली शादी करके रखना चाहता था और वो आपसे झूठ भी बोला था कि उसके माता पिता नहीं है, बस एक भाई है, ऐसा कुछ बोला था। क्या असलियत पता चला उसके बारे में?
उसका असलियत पता चला कि उसका घर सुपौल ज़िला नहीं पूर्णिया ज़िला है और हमको बताया गया था कि हम मेरा घर सुपौल ज़िला है।
अच्छा। अच्छा।
और जब हमको पता चला कि उसका पूर्णिया ज़िला घर है तो हम उससे जानने का और भी कोशिश किए कि पूर्णिया ज़िला किस जगह घर है?
हम्म।
तो बोला पूर्णिया डगरुआ थाना पड़ता है उसका और कोहिला पंचायत से है, उसका माँ मम्मी-पापा सब ज़िंदा है।
हम्म। हम्म।
उसका मम्मी-पापा है और घर में मतलब कि 3 भाई-बहन है वो सब और एक उसका भाभी है, मम्मी-पापा उसका है।
हम्म।
तो हम उससे पूछे फिर कि उसका मम्मी-पापा का नाम, तो उसका मम्मी-पापा का नाम कैलू मंडल मतलब पापा का नाम कैलू मंडल बताया।
फिर उस लड़के से आप फिर कैसे साथ छूट गया?
अ, साथ छूटा तो नहीं, अभी हम उससे साथ छुड़ाए हैं, कैसे-कैसे हम यहाँ तक पहुँचे हैं।
कैसे? तो मतलब कुछ और करता था क्या जो आपको साथ छुड़ाना पड़ गया?
जी हाँ, वो हमसे एक तरह का कि धंधा करवाता था।
क्या धंधा करवाता था आपसे?
जी हाँ।
धंधा मतलब जो आप बोल रही हैं समझ में आ रहा है आपको क्या बोल रही हैं आप?
जी हाँ, मैं मेरे साथ वो मतलब अलग-अलग लड़का को ला के मतलब कि अ, पैसे लेकर के मेरे साथ मतलब गलत करवाना, तो एक तो धंधा ही हुआ ना।
धंधा किसको कहते हैं? अच्छा, मतलब कि वो लड़का जो है, जो हिंदू लड़का था, वो आपको दूसरे के साथ गलत गलत संबंध बनवाता था पैसा लेके, वो भी।
जी।
ये कहाँ हमारा समाज जा रहा है देख लीजिए। ये खुशबू बेगम है और खुशबू देवी बनी उनके लिए, और वो लड़का जो है इनसे धंधा करवा रहा था। कैसे क्या होता था वहां पे, किस प्रकार से?
अ, पहले नंबर तो वो मतलब हमको ले अपना घर लेके गए, वहाँ से फिर अ अ, डेढ़ महीना के बाद हमको नौकरी का ये दे कर के अपना गाँव समाज से झूठ बोल कर के हमको अररिया लेके आए।
हम्म। हम्म।
अररिया लेके जाने के बाद वहाँ पे एक दिन तो बढ़िया गया जिस दिन गए तो।
हम्म।
उसके बाद मतलब कि उसका फ्रेंड आए और वो हमको बोले चाय बनाने के लिए, तो हम चाय बना के लेके गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अ, तो हमको वो सब भी चाय पिया, हमको भी मतलब कि पहले बोला कि जाओ चाय लेके आओ तुम अपना। चाय लेके हम आए तो फिर वो पानी माँगे, पानी भी लेके दिए।
हम्म।
उसके बाद बोले चाय पियो, तुम भी चाय पी लो बैठ के यहीं पे।
हम्म।
तो हम वहीं पे साइड में उसका बैठ के चाय पीने लगे। चाय पीने के बाद मतलब वहीं पे हमको ऐसा मतलब महसूस हुआ कि मेरे मेरा आँख के स नज़र में मतलब सामने में मतलब धुंधला-सा नज़र आ रहा है, हमको कुछ नज़र नहीं आ रहा है।
हम्म।
और थोड़ा देर बाद मतलब कि शायद हम बेहोश हो गए, ऐसे मतलब कुछ जब हम होश में आए, 1 घंटा बाद जब होश में आए, तो हम अपना आप को कमरा में बेड पे ओपनली पाए।
अच्छा, ओपनली पाए मतलब निर्वस्त्र, कोई वस्त्र नहीं।
जी।
तो क्या कोई द- चाय में कुछ मिला के पिलाया था क्या?
शायद ऐसा ही, क्योंकि हमको पहले ऐसा कुछ भी नहीं होता था और कोई ऐसा मतलब शिकायत भी नहीं था कि बीमारी हो, ये हो, वो हो, ऐसा कोई बात नहीं था।
हम्म। तो आप जब निर्वस्त्र मिले आप अपने कमरे में तो कैसा महसूस हो रहा था उस समय में कि कुछ हमारे साथ कुछ घटना हुई है?
हाँ, क्योंकि लड़की अगर कोई अपना इच्छा से कोई लड़की अपना इच्छा से अगर पति के साथ अगर शारीरिक संबंध बनाता है तो उसको मतलब कि कुछ अलग फ़ ये होता है और जब किसी और मतलब किसी कोई और उसके साथ अगर जबरन अगर कोई चीज़ करने का कोशिश करता है तो उसको दर्द एहसास होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उस तरीका मेरा मतलब कि हमको दर्द एहसास हो रहा था उस टाइम।
हम्म। हम्म।
तो हम मतलब कि पूछे उसको कि ऐसा-ऐसा मतलब कि मेरे साथ आप किए हैं, तो बोलता है क्या नहीं और वीडियो जब हमको दिखाया, तो हमको मतलब उस पे गुस्सा भी आया, बहुत बात बोले, बोले कि हम ये करेंगे, वो करेंगे।
हम्म।
बोला तुम कुछ नहीं कर सकती, ये वीडियो तुम्हारा भाई तक पहुँच जाएगा।
अच्छा, वीडियो भी बना लिया था आपका, उस पूरे जो घटना को अंजाम दिया था उसमें आपका वीडियो भी बना लिया था और वीडियो आपको दिखाया भी वो, फिर?
जी हाँ। वीडियो दिखाया और हमको मतलब कि म वो सोचा कि अगर वीडियो दिखा देंगे तो ये मेरा कहना मानेंगे और वैसा ही हुआ।
हम्म।
उसी का कहना मतलब कि उसी का बात रहा, उसी का मतलब कि बात पे हम चलने लगे क्योंकि हमको अपना फैमिली के लिए थोड़ा मतलब टेंशन होने लगा क्योंकि घर में एक बहन है कुमारी, भाई है, भाई का बाल बेटी सब है, बाल-बच्चा है, सबका मतलब शादी मतलब कि नहीं होता।
हम्म। हम्म। तो मतलब आपके साथ जो वो घटना हुआ उस दिन, वो घटना लगातार होते रहा या फिर मतलब उस दिन के बाद बंद हो गया?
लगातार नहीं, उस दिन के बाद हद से ज़्यादा हो गया। कहीं मतलब कभी ये नहीं होता था कि 4-5 पर डे 11, 12 या 13।
11-12?
हाँ, इतना मतलब कि आदमी के साथ मेरा मतलब कि ये होता था। समझिए एक तरह से मेरे साथ सोशल हो रहा था ये और शारीरिक शोषण होना समझते हैं कि मतलब लड़की को कितना कष्ट झेलना पड़ता है।
हम्म।
उस टाइम हम जो दर्द में हम रहते थे ना शायद वो आप लोग से बता सकें हम।
मैं एक बार दर्शकों को क्लियर कर दूं कि ये खुशबू बेगम जो खुशबू देवी बनी, उनके साथ ऐसा बर्ताव किया गया, ये खुद बता रही हैं, आप सुन भी रहे होंगे कि एक दिन में कम से कम 10-11 लोग के साथ इनको संबंध बनवाया जाता था, इनसे पैसे भी लिए जाते थे और कितना पैसा, हजार पंद्रह सौ रुपए लेते हो, कितना लेते होंगे?
वो तो बहुत मतलब कॉल पे जो हम उसको बात करते हुए सुनते थे, तो वो मतलब कि 3000, 3500, 2000, 2500 ऐसे बात करता था और मतलब कि लड़का बोलता था उधर से कि 1500 1500 तो वो लड़का मतलब कि इधर से मतलब विजय मंडल बोलते थे कि नहीं इतना नहीं हो पाएगा, आप दूसरा देख लीजिए, वो कॉल काट देता था।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। अच्छा।
फिर उधर से कॉल आता था तब रेडी होता था और आने के बाद मतलब कि जब मेरे साथ मतलब 2-3 बार ऐसा हुआ बेहोशी की हालत में, उसके बाद फिर ऑटोमेटिक हम उसका बात मानने लगे क्योंकि मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं था।
ना मेरे पास मोबाइल रहता था, ना ही हमको घर से बाहर जाने देता था।
अच्छा, आपको लगता नहीं है कि आप जो किए हैं वो काफ़ी गलत किए हैं? पहले तो आप बिना माँ-बाप के मर्ज़ी से शादी किए, ऊपर से आपने धर्म बदल के शादी किया, आप खुशबू बेगम थी, खुशबू देवी बनी, तो कहीं न कहीं गलती आपकी थी, तो आप ही को गलती का खामियाजा भुगतना पड़ रहा है।
जी हाँ, गलती तो हम बहुत बड़ा किए हैं कि
ये है ना? तो आपके सारे माँ-बाप जान चुके होंगे कि आप क्या किए हैं?
नहीं, मेरा मम्मी-पापा को ये सब बात मालूम नहीं है कि हाँ, शादी की ये पता है, लेकिन मेरा मम्मी-पापा को जब ये 7 महीना से हम मायके में रह रहे हैं, तो मम्मी-पापा को ये बोले हैं कि हम उसको मतलब कि छोड़ दिए और हमको पूछने का बहुत पर मतलब प्रयास किया मेरा पापा, मेरा मम्मी कि आखिर वजह क्या है?
शादी की है ये तो पता होगा? हुँ। हुँ। छोड़ दिए हैं। हुँ। और कहीं न कहीं ये वीडियो बनाते हुए मुझे काफ़ी दुःख हो रहा है कि हमारे समाज में देखिए किस प्रकार से लड़कियों के साथ व्यवहार किया जाता है। मैं मानता हूँ कि इनकी एक गलती है कि ये बिना कुछ जाँचे परखे अपने माता-पिता के विरुद्ध जाके ये शादी किए और शादी करने के बाद ये आज ये झेलन इनको झेलना पड़ रहा है। फ़िलहाल अभी आप कैसे हैं, कहाँ रह रही हैं, थोड़ा-सा दर्शकों को बताइए, आपके जीवन में और कोई आया कि नहीं आया?
मेरा जीवन में तो अभी कोई नहीं आया है, जब तक हम उसको सज़ा नहीं दिलवा देते, तब तक हम अपना जीवन के बारे में और कुछ नहीं सोचेंगे।
हुँ।
मेरा एक ही लक्ष्य है बस उसको सज़ा देना। मेरा जो इज़्ज़त हम जो खो चुके हैं, वो इज़्ज़त तो ख़ैर रिटर्न अभी आ नहीं सकता, लेकिन उसको सज़ा तो मिल सकता है ना।
हुँ।
जो मेरे साथ मतलब हुआ है, उसका सज़ा तो उसको मिल सकता है ना।
अच्छा, उसके चंगुल से निकली कब खुशबू जी?
आज 7 महीना हो गए।
7 महीना होगा। किस प्रकार से निकली, मतलब क्या ऐसा हुआ जो आप उनसे फिर छुटकारा मिल गया आपको?
हम मतलब कि भाग के अपना मायके चले गए हैं, उसके बाद वो कॉल किया कॉल किया तो हम उसको मतलब कि बोले कि नहीं हम अब नहीं जाएँगे।
हुँ।
अब जो भी जो भी करेंगे हम मतलब कि अब कोर्ट से ही करेंगे, कोर्ट से ही हम लड़ेंगे। तो वो बोला कि तुम कहीं पे भी जाओ, तुमको नहीं इंसाफ़ मिलेगा और तुम पहले बचेगी तब तो, तुमको तो सबसे पहले तुम नज़र आएगी तो तुमको हम जान से मार देंगे।
अच्छा।
उसका भाई भी
इसीलिए इनको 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 जो है न्याय मिलना चाहिए। आपसे मैं पूछना चाहूँगा कि क्या आप चाहते हैं, मतलब किस प्रकार का न्याय मिले आपको? जो आपके साथ हुआ है वो चीज़ें वापस तो नहीं मिल सकती है, जो आपके साथ 1 साल जो शोषण हो चुका है, देह व्यापार वो करवा चुका है, पैसे ले लेके जो करवा चुका है, वो तो दोबारा मिल नहीं सकता है आपको वो इज़्ज़त। लेकिन अभी आप किस तरह का न्याय चाहती हैं, क्या हो जाए उस लड़के को तो आपके मन को आपको न्याय मिलेगा?
जी, हम ये चाहते हैं कि वो लड़का को सज़ा मिले।
सज़ा मिले।
जी, सज़ा मिले और प्लस में मेरा तो ख़ैर हम उसको ये नहीं बोलेंगे मेरा शरीर के साथ जो किए हो उसका हमको भरपाई करो।
हुँ।
ये तो नहीं बोलेंगे क्योंकि जो शरीर मेरा बेच कर के वो खाया है, ख़ैर उसको तो कभी लगेगा नहीं और हमको उसका रुपए नहीं चाहिए।
हुँ।
बस ब हम मेरा मम्मी-पापा जो खुशी से उसको जो सामान दिए हैं, दहेज के तौर पे वो रिटर्न।
हुँ। अच्छा, दहेज भी लिया था वो, आप तो प्रेम साथ विवाह की थी ना?
हाँ, तो बाकी जो सामान मेरा मतलब कि एक बेटी को एक माँ-बाप देता है, तो मेरा मम्मी-पापा खुद से दिए थे।
हुँ।
दहेज का तो कहीं ये नहीं है, दहेज के बारे में उसका मम्मी-पापा ऐसे बोलते रहते हैं, थोड़ा भी सामान दिया, लेकिन और भी सामान के बारे में बोलता है कि ये नहीं दिया, वो नहीं दिया, फलाना नहीं दिया, चिन्ना नहीं दिया।
हुँ। हुँ। हुँ।
तो उसका मम्मी-पापा को हम बोलते भी थे एक दिन मतलब कि लड़ाई हुआ था, एक दिन के लिए ही घर लेके गया था।
हुँ।
तो वही बात से हम लड़ाई किए थे कि वैसा बात है तो काहे के लिए म शादी करके लेके आए?
अब बेटा को काहे के लिए मना किए हैं? काहे हमको लेके आया शादी करके? जब दहेज का ही लालच था तो बेटा को बोलते बढ़िया घर द्वार देख के कराते, काहे हमसे कराए फिर? आप लोग को तो केस लड़ना था, काहे आप लोग मतलब हमको मतलब ये कर लिए? तब उसके बाद उसका मम्मी से मतलब पंच बैठाया, तो पंच भी उसी का पक्ष दे रहा है कि मेरा समाज है, हम समाज लेकर के चलेंगे, हम बाहर का लड़की को लेके नहीं चलेंगे।